आपके जहन में जब भी गोल्फ शब्द याद आता होगा तो उसके साथ टाइगर वुड्स खुद ब खुद जुड़ जाता है। सदी के सबसे महान गोल्फर्स में से एक हैं टाइगर वुड्स। लेकिन अब खबर सामने आ रही है कि 23 फरवरी को अमेरिका के कैलिफोर्निया में उनकी कार का एक्सीडेंट हो गया, जहां उनके पैरों में गंभीर चोटें आई हैं। आपको बता दें कि टाइगर वुड्स पहले से ही घुटने और कमर के दर्द से परेशान थे, जिसके लिए उन्होंने सर्जरी कराई थी और इस घुटने और कमर के दर्द की वजह से वो गोल्फ के मैदान से कई समय से दूर थे। उनका ये इंतजार अब और लंबा होने वाला है उनकी पैर की चोट की वजह से। लेकिन 2009 के बाद से ही टाइगर वुड्स की जिंदगी आसान नहीं थी। आपको बता दें कि 2009 के बाद से वो sex scandal में फंसे, जिसके बाद उनका जीवन पूरी तरीके से अस्त व्यस्त हो गया और कहीं ना कहीं उनका करियर भी पूरी तरीके से ध्वस्त हो गया। कौन है टाइगर वुड्स, जिसे कि आप अपने जीके की किताबों में बार बार पढ़ते हैं, बताते हैं आपको इस वीडियो में। नमस्कार, मैं हूं आपके साथ श्रेया बहुगुणा और आप देख रहे हैं news Tak. अमेरिका की लॉस एंजलिस पुलिस के मुताबिक 45 साल के टाइगर वुड्स का अमेरिका के कैलिफोर्निया में एक्सिडेंट हुआ, जहां पर वो अपनी गाड़ी में बुरी तरीके से फंसे हुए थे। बड़ी मशक्कत के बाद उन्हें उनकी गाड़ी से निकाला गया। जो पुलिस सबसे पहले उस मौके पर पहुंची थी, उसके मुताबिक जब उन्होंने टाइगर से पूछा कि उनका नाम क्या है, तब टाइगर ने जब बताया कि उनका नाम टाइगर है, तब उसे समझ में आया कि ये कौन शख्स है जिसकी गाड़ी का एक्सीडेंट हुआ है। लेकिन इससे पहले भी टाइगर का एक्सीडेंट हो चुका है। इससे पहले भी उनकी गाड़ी बहुत तेज गति से जा रही थी, लेकिन उस वक्त गनीमत ये रही कि टाइगर वुड्स को कुछ नहीं हुआ। लेकिन इस बार कहा जा रहा है कि अगर उनकी गाड़ी में एयरबैग्स नहीं होते तो शायद टाइगर वुड्स की जान भी जा सकती थी। लेकिन इस बार उनके पैरों में बुरी तरीके से चोटें आई हैं, जिसकी सर्जरी फिलहाल चल रही है। लेकिन इस वीडियो में हम आपको बताएंगे कि किस तरीके से 2009 में जब उनके sex scandal की खबर सामने आई, उसके बाद से वो स्टार जिसे करोड़ों के एडवर्टीजमेंट मिलते थे, वो कई अलग-अलग ब्रांड्स के ब्रांड एम्बेसडर थे, उनकी छवि इस तरीके से खत्म हुई कि उनके करियर पर सालों तक ब्रेक लग गया। अमेरिका के कैलिफोर्निया में 30 सितंबर 1975 में जन्मे टाइगर वुड्स का असली नाम है एल्ड्रिक टॉन्ट वुड्स, लेकिन टाइगर उनका निकनेम है और टाइगर वुड्स के नाम से ही वो जाने जाते हैं। कहा जाता है कि गोल्फ में जितने भी इंटरनेशनल टूर्नामेंट होते हैं, उन्होंने वो तमाम टूर्नामेंट जीते हुए हैं। साथ ही आपको ये भी बता दें कि छह सौ तिरासी हफ्तों तक वो लगातार नंबर एक खिलाड़ी बने, जो कि एक अलग तरह का रिकॉर्ड है। उन्नीस सौ सत्तानवे से लेकर 2008 तक उन्होंने 14 चैंपियनशिप जीती थी, लेकिन 2009 में एक ऐसा भूचाल आया कि उनकी जिंदगी पर ब्रेक लग गया और ये भूचाल था उनके sex scandal की कहानी। दरअसल टाइगर के sex scandal का खुलासा 2009 में हुआ था, जब टेब्लॉइड नेशनल इंक्वायरर ने ये छापा कि वुड्स के न्यूयॉर्क की एक नाइट क्लब की मैनेजर राशेल उचिटेल के साथ संबंध हैं। हालांकि राशेल ने इन तमाम दावों को खारिज किया, लेकिन बस ये तो एक घटना थी। इसके बाद दर्जन भर महिलाएं सामने आई जिन्होंने अलग-अलग न्यूज़ चैनल से लेकर अलग-अलग मीडिया अखबारों को अपनी अपनी दास्तान बताई और बताया कि टाइगर वुड्स सेक्स एडिक्ट हैं। जिसके बाद 2009 में इस sex scandal की बात सामने आने के बाद उनकी पत्नी एलन ने 2010 में उन्हें तलाक दे दिया। आपको बता दें कि वुड्स के दो बच्चे हैं। टाइगर के sex scandal की कहानी बताते हुए जिसके साथ टाइगर ने संबंध स्थापित किए थे, उनमें से एक महिला ने बताया कि टाइगर को रात को नींद नहीं आती, इसलिए अपने आप को व्यस्त रखने के लिए वो सेक्स करते हैं। वो रात में नौ बजे से लेकर सूर्योदय तक, यानी कि उजाले तक ऐसा करते हैं। यही नहीं, थेरेसा नाम की एक महिला ने तो ये तक बताया कि टाइगर वुड्स की जब शादी थी, जो उनकी शादी 2004 में हुई थी, उससे पहले भी और उसके बाद, यानी कि शादी के बाद भी टाइगर वुड्स के अलग अलग महिलाओं के साथ संबंध थे। यही नहीं अलग अलग अखबारों की रिपोर्ट के मुताबिक टाइगर ने कॉल गर्ल के साथ संबंध बनाने के लिए उसे साठ हजार डॉलर दिए थे। टाइगर वुड्स की पूर्व पड़ोसी के मुताबिक पहले टाइगर वुड्स ने अपनी पड़ोसी के साथ संबंध बनाए और उसके बाद पड़ोसी की बेटी, जो कि उस वक्त 21 साल की थी, लेकिन टाइगर जिसे 14 साल की उम्र से जानते थे, उसके साथ भी संबंध बनाए, जिसके बाद टाइगर वुड्स की छवि पूरी तरीके से तबाह हो गई। 2009 में जब टाइगर वुड्स के बारे में इस तरह के खुलासे हुए, उसके बाद टाइगर वुड्स ने अपने ऊपर लगे इन तमाम आरोपों को खारिज कर दिया। लेकिन उसी दौरान एक पॉर्न स्टार को भेजे गए वॉइस मेल से एक बार फिर से टाइगर वुड्स की पोल खुल गई, जिसके बाद उन्होंने इन तमाम दावों को माना और उन्होंने अपनी पत्नी और अपनी मां से माफी भी मांगी। हालांकि उनकी पत्नी ने उन्हें 2010 में तलाक दे दिया था। सिर्फ यही नहीं, दावों में यह भी कहा गया है कि टाइगर वुड्स की एक शादी नहीं थी, बल्कि उनकी पांच शादियां थी और उनकी 150 महिलाओं के साथ संबंध थे। टाइगर वुड्स की इस खराब छवि के चलते अलग अलग ब्रांड जो उन्हें ब्रांड एम्बेसडर के तौर पर प्रमोट करते थे, उन तमाम कंपनियों ने अपने इंडोर्समेंट टाइगर वुड्स से वापस ले लिए थे। बताया जाता है कि साल 2000 में उन्होंने नाइकी कंपनी के साथ 105 मिलियन डॉलर का कॉन्ट्रैक्ट किया था, जो उस समय का सबसे बड़ा विज्ञापन समझौता था। लेकिन ये तमाम इंडोर्समेंट टाइगर वुड्स से इस स्कैंडल के बाद वापस ले लिए गए। टाइगर वुड्स के पास पैसा था, शोहरत थी, दौलत थी, लेकिन उनके एक स्कैंडल से ये सब कुछ तबाह हो गया। आपको ये भी बताते चले कि 2009 में जब ये sex scandal आया था, उसके बाद उन्होंने गोल्फ से कुछ समय के लिए संन्यास ले लिया था। टाइगर वुड्स ने यह कहा कि पहले वो अपनी सेहत पर ध्यान देंगे और उसके बाद गोल्फ के मैदान में वापसी करेंगे। आपको ये भी बताते चलें, टाइगर के करियर पर इस तरीके का प्रभाव पड़ा कि जो खिलाड़ी करीबन 600 हफ्तों से ज्यादा तक नंबर एक पर रहा, 2011 के आते आते वो दुनिया का अट्ठावनवां खिलाड़ी बन गया। 2009 के sex scandal के बाद से ही टाइगर वुड्स की जिंदगी में उथल-पुथल है, जो कम होने का नाम नहीं ले रही। आपको ये भी बताते चले कि इस स्कैंडल के बाद भी उन्होंने कोई मेजर ग्रैंड स्लैम बहुत ज्यादा नहीं जीते। उनके बारे में ये भी कहा जाता है कि इस स्कैंडल के बाद उनकी कमर और नी पर बुरी तरीके से प्रभाव पड़ा, जिसके लिए उन्होंने अलग-अलग सर्जरीज भी कराई। और सिर्फ sex scandal ही नहीं, इससे पहले टाइगर वुड्स तेज गति से गाड़ी चलाने के लिए और नशे की हालत में गाड़ी चलाने की वजह से गिरफ्तार भी हो चुके हैं। तो ये थी टाइगर वुड्स की जिंदगी। आप में से कितने लोग टाइगर वुड्स को जानते हैं और गोल्फ को जानते हैं, हमें कमेंट बॉक्स पर जरूर बताएं।